बड़े बुजुर्गों के 25 नियम ध्यान रखने योग्य जरूरी बातें अपनी कीमती समय निकाल कर जरूर पढ़ा करें। नंबर एक, डबल रोटी या ब्रेड को दूध में डुबाकर खाने से पतले दुबले लोग भी सेहतमंद हो जाएंगे। नंबर दो, यदि आपके घर में मच्छर, छिपकली और चूहों से परेशान हैं और इनसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो घर के हर कोने में कपूर रख दे। नंबर साबुन या फेस वॉश की जगह यदि चेहरे को दही में बेसन मिलाकर धोए तो इससे चेहरे का रंग बहुत जल्द साफ और गोरा होने लगता है। नंबर चार, जिन बच्चों की हाइट रुक गई है उन्हें गुड़ और प्याज एक साथ खिलाएं। इसके सेवन करने से रुकी हुई हाइट बढ़ने लगती है। नंबर पाँच, थोड़ा सा शहद और नींबू के रस की कुछ बूंद दही के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा गोरा होने लगता है। पंद्रह मिनट तक इस मिश्रण को चेहरे पर लगाएं और साफ पानी से धो लें। नंबर छः, रोजाना एक गिलास गाजर का जूस पीने से चेहरा गोरा होते हैं, क्योंकि गाजर में विटामिन ए और विटामिन सी की मात्रा अधिक पाई जाती है, जो शरीर को गोरा बनाने में मदद करता है। नंबर सात, खीरा और पपीते के टुकड़े को एक समान मात्रा में पीस ले। अब इसमें थोड़ी सी मलाई मिलाकर चेहरे पर पंद्रह मिनट तक लगाएं। ऐसे हफ्ते में दो से तीन बार जरूर करें। नंबर एट, बालों को लंबे और घने करने के लिए सरसों का तेल में थोड़ा सा दूध मिलाकर बालों में लगाएं। इससे बहुत ही जल्दी बाल लंबे और घने हो जाएंगे। नंबर नौ, जो औरतें दूध में छुहारे मिलाकर पीते हैं उनके शरीर में कभी भी कमजोरी नहीं आती। नंबर दस, खाना खाते समय कभी भी बात ना करें। ऐसा करना स्वास्थ्य की दृष्टि से भी ठीक नहीं है। नंबर ग्यारह, यदि आपके बाल ज़्यादा टूटते हैं तो लकड़ी के कंघी का इस्तेमाल करें। इससे बाल कम टूटते हैं और बाल मजबूत रहते हैं। नंबर बारह, एक रिसर्च के अनुसार बताया गया है कि कुछ सफल इंसान तो अपने दिन भर के काम लगभग सेवेंटी परसेंट सुबह के समय ही पूरा कर देते हैं। सुबह जल्दी उठने से आप ज़्यादा पॉजिटिव महसूस करते हैं। आपके शरीर में दिन भर ऊर्जा बनी रहती है और आप हर काम को अच्छी तरीके से कर पाते हैं। अगर आप भी अपने लाइफ में सफल बनना चाहते हैं तो सुबह जल्दी उठना शुरू कर दें। नंबर तेरह, जो व्यक्ति सात से आठ घंटे की नींद लेते हैं वो हमेशा स्वस्थ रहते हैं, साथ साथ जवान और खूबसूरत भी रहते हैं। इसीलिए हमेशा रात को जल्दी सोने और सुबह जल्दी उठना चाहिए।
नंबर चौदह, जीरा खाने से जोड़ों के दर्द में राहत मिलता है और साथ ही बदहजमी भी दूर होती है। नंबर पंद्रह, जिन लोगों को मोटापे की समस्या है उन्हें चावल खाने से परहेज करना चाहिए क्योंकि चावल मोटापे को जल्दी बढ़ावा देता है। नंबर सोलह, यदि आप ठंडे दूध का सेवन करते हैं तो आज से ही गर्म दूध का सेवन करना शुरू कर दे क्योंकि गर्म दूध हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। नंबर सत्रह, दही जब भी खाए तो किसी भी गर्म चीज़ जैसे चावल या गर्म रोटी के साथ ना खाए। नंबर अठारह, अगर आपको गैस की वजह से सिर दर्द हो रही है तो एक चम्मच लहसुन का रस पिए, इससे सिर दर्द तुरंत दूर हो जाएगा। नंबर उन्नीस, यदि आपके शरीर में कमजोरी महसूस होती है तो सलाद में चुकंदर ज़रूर खाया करें। नंबर बीस, यदि आपका शरीर ढीला है तो तेज चलने की आदत डाल दे। तेज चलने से शरीर टाइट रहता है। नंबर इक्कीस, यदि आपको सूखी खांसी की समस्या है तो किशमिश का सेवन करें। नंबर बाईस, यदि कमरे में मच्छरों से परेशान है तो कमरे में इलायची के छिलकों को रख दे, कमरे से मच्छर दूर भाग जाएंगे। नंबर तेईस, अगर आपके हाथ पैर हर समय ठंडे रहते हैं तो आप में खून की कमी हो सकती है। नंबर चौबीस, यदि आपको सर दर्द की ज़्यादा समस्या रहती है तो पालक का सेवन ना करें। नंबर पच्चीस, अगर आपको सूखी खांसी रहती है तो आप रात को सोते समय गर्म दूध में एक चम्मच देसी घी डालकर पिए। ध्यान रखें, दूध पीने के बाद पानी नहीं पीना है। अगर आप किसी बीमारी से पीड़ित हैं तो डॉक्टर से सलाह लेकर इस नियमों का पालन करें।